ऊपर से जितने क्रिस्पी, अंदर से उतने ही सॉफ्ट है। आज सिर्फ 10 मिनट में बनने वाला बिल्कुल आसान सूजी के वड़े बनाएंगे। बिना आलू उबाले, बिना दही, बिना सोडा का झटपट तरीके से इसे बनाना इतना आसान है और ये इतना टेस्टी होते हैं ना कि इसे आप ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं और एज ए स्नैक्स शाम को भी इसे सर्व कर सकते हैं। सभी को ये स्नैक्स बहुत ही पसंद आएंगे।
Hello everyone, welcome back to my channel yummybake। मैं हूं दीपाली और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी। अगर वीडियो पसंद आए तो Like करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
करें। घर की चीजों से टेस्टी नाश्ते को बनाने के लिए हम लेंगे एक मीडियम साइज का कच्चा आलू। आलू को सबसे पहले हम छीलेंगे, बारीक वाले कद्दूकस से कसेंगे। याद रखिएगा, हमें आलू के बारीक बारीक लच्छे चाहिए, तो बारीक वाले कद्दूकस से कसेंगे। और ये देखिए, आलू के लच्छों को कस लिया है। अब इसे पानी में डालेंगे ताकि आलू के लच्छे काले ना हो जाए। अब हम कढ़ाई में डालेंगे 2 टेबलस्पून तेल। लो फ्लेम पर 1 टीस्पून सरसों के दाने डालेंगे, 1 टीस्पून जीरा, 1 पिंच हींग डालेंगे। ध्यान रखिएगा, तड़का बिल्कुल भी जले नहीं। अब हम 2 लहसुन की कलियों को ताज़ा कसकर डालेंगे। आप चाहे तो लहसुन को स्किप भी कर सकते हैं। अब डालेंगे बारीक कटी हरी मिर्च, 1 इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके डालेंगे, 1 टीस्पून कसूरी मेथी, 1 टीस्पून तिल डालेंगे। अगर आपके पास तिल नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अभी सभी चीज़ों को बढ़िया से लो फ्लेम पर मिलाएंगे। अब मिलाने के बाद आलू के लच्छों को डालेंगे। लच्छों का पानी निचोड़कर कढ़ाई में डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें आलूओं को भूनना नहीं है, बस मिलाना है। अब तुरंत डालेंगे 1 कप पानी। हाई फ्लेम पर पानी को उबालेंगे। पानी उबलते ही डालेंगे 1 टीस्पून नमक। नमक आप स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में आधा टीस्पून सूखी लाल मिर्च, आधा टीस्पून अजवाइन और फ्लेवर के लिए डालेंगे आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर और सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। अब हमें इसमें कोई दूसरा मसाला ऐड नहीं करना है। हमने जो तड़का लगाया है ना, उसी से नाश्ते का स्वाद बढ़ जाएगा। पानी में उबाल आते ही डालेंगे आधा कप सूजी। आप सूजी मोटी या बारीक कोई भी ले सकते हैं। सूजी को लो फ्लेम पर मिलाते रहेंगे ताकि इससे गांठें ना हो। आधा कप सूजी में हमें दुगना पानी डालना है, तो यहाँ पर हम 1 कप पानी डालेंगे और बढ़िया से सूजी के साथ मिक्स करेंगे। फ्लेम को हम अभी लो टू मीडियम रखेंगे ताकि सूजी में दाने जो है ना अच्छे से घुल मिल जाए और इस तरीके से चलाते हुए 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे। आप देखेंगे कि सूजी का डो बन गया है और सूजी के डो ने कढ़ाई का तला भी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें सूजी का पानी सुखाना है, इसलिए अच्छे से डो को पका लेना है। अब गैस को करेंगे बंद और इसे गरम-गरम प्लेट में निकालेंगे और स्पैचुला की मदद से इसे थोड़ा सा फैलाकर ठंडा करेंगे। आप दोस्तों 1 कप सूजी और 2 कच्चे आलू से भी ये नाश्ता बना सकते हैं। अब हमारा सूजी और आलू का ये डो हल्का सा ठंडा हो गया है। जब ये हल्का सा गर्म रहे हमें तभी मैश करना है। करीब 1 मिनट के लिए हम इसे मिलाएंगे।
वैसे तो दोस्तों सूजी हाथों पे चिपकेगी नहीं, अगर चिपक जाए तो थोड़ा सा तेल भी लगा सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से चिकना सा डो तैयार कर लेंगे। अब हम हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर नींबू के आकार का बॉल लेंगे और पेन या पेंसिल की मदद से बॉल के बीच में होल करेंगे। पेन को भी आप ऑयल से ग्रीस करेंगे और ये देखिए बहुत ही आसानी से बड़े का आकार बनकर तैयार हो गया है। आज के नाश्ते को मैं वड़े का आकार दे रही हूँ, आप चाहे तो इसे कोई दूसरा आकार भी दे सकते हैं। इसी प्रकार से हम सारे वड़े बनाकर तैयार करेंगे। और ये देखिए सारे वड़े रेडी हो गए हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं ना। दोस्तों आप इस नाश्ते को बच्चों के टिफिन में, ब्रेकफास्ट में या फिर इवनिंग स्नैक में भी खा सकते हैं। सूजी का ये नाश्ता बहुत ही मज़ेदार बनता है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और क्रिस्पी बनता है। अब इसे फ्राई करेंगे। पैन में तेल डालकर तेल को पहले ही गरम कर लिया है और हाई टू मीडियम फ्लेम पर एक एक करके वड़े डालेंगे जितने की पैन में आ जाए और हाई टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। अगर आप इसे लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो इसके अंदर तेल भर जाएगा। आप इन वड़ों को कम तेल में भी रोस्ट कर सकते हैं या फिर एयर फ्राई भी कर सकते हैं। जब एक तरफ से लाइट गोल्डन कलर आ जाएगा तो वड़ों को पलट देंगे। इसे देखिए उलट पुलट करते हुए वड़ों को फ्राई करेंगे। आप देख रहे होंगे कि वड़ों में बढ़िया से कलर भी आ रहा है और वड़े जो है ना तेल में बिखरे नहीं है और ना ही फटे हैं, एकदम बढ़िया से बने हैं। इसी तरीके से सारे वड़ों को फ्राई करेंगे और लीजिए हमारे सूजी और आलू के एकदम क्रिस्पी कम मसाले के हेल्दी वड़े बनकर तैयार हो गए हैं। मैं इसे तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितने ज़्यादा अंदर से सॉफ्ट हैं और बाहर से क्रिस्पी हैं और इसके अंदर कोई तेल भी नहीं भरा है। मैं इसकी आवाज़ भी सुनवाती हूँ कितने ज़्यादा क्रिस्पी है। सुनिए, सुना आपने कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं और अंदर से उतने ही सॉफ्ट बने हैं। इसे आप चार से पाँच घंटे के लिए ऐसे भी छोड़ देंगे ना तब भी ये उतने ही ज़्यादा क्रिस्पी रहेंगे। अब इसे आप ब्रेकफास्ट में खाइए या फिर इवनिंग स्नैक्स में खाइए, आपकी मर्जी। इसे आप धनिए की चटनी के साथ, नारियल की चटनी के साथ या केचप के साथ खा सकते हैं। सभी के साथ ये बड़े बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक बार आप भी बनाकर ट्राई करें। वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। चलिए फिर जल्दी मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।